हेलो भाई लोग, कैसे हो? मैं हूं आकाश, आप देख रहे हो मेरा चैनल post graduate gamer. आज हम बात करेंगे मोटो के तरफ से आने वाला Moto Edge 50 neo के बारे में। कुछ टाइम पहले Moto Edge 40 neo आया था, उसका अनबॉक्सिंग एंड गेमिंग वीडियो मेरा चैनल पे है, आप चाहो तो देख सकते हो। जो लोग भी दोस्तों ये वाला फ़ोन लेने वाला है, ठीक है, प्लीज़ यार वीडियो को पूरा देखो, उसके बाद ही ख़रीदना, आपको बहुत हेल्प हो जाएगा। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आखिर में बताऊंगा ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं। तो भाई लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज़ यार लाइक सब्सक्राइब कर देना और एक छोटा सा यार कमेंट कर देना। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं। पहले दोस्तों देख लेते हैं बॉक्स में क्या क्या आता है। आपको एक हार्ड केस यहाँ पे मिलता है, 68 वाट का चार्जर मिलता है, पिन केबल सब कुछ मिल जाता है, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप दोस्तों आता है फ़ोन का डिज़ाइन कैसा है। तो मोटो का जो बेसिक डिज़ाइन है आप देख सकते हो इस फ़ोन में भी है, लेकिन भाई फ़ोन प्रीमियम लग रहा है, जो भी बोलो यार बहुत ही अच्छा लग रहा है। इन हैंड फील भी अच्छा है, लाइट वेट है, 170 ग्राम का आसपास इसका वेट है, पॉकेट फ्रेंडली है, ठीक है। फ़ोन ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, ज़्यादा छोटा भी नहीं है। यहाँ पे मिलिट्री ग्रेड जो प्रोटेक्शन सब कुछ यहाँ पे मिल जाता है, तो हाथ से गिरा दो, प्रेशर दो, फ़ोन को कुछ नहीं होगा। तो ये भी एक एडवांटेज है इस फ़ोन का। गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिल जाता है, ठीक है। पीछे आपको देख सकते हो प्लास्टिक टाइप का फिनिश है, यहाँ पे कोई 3.5 mm जैक आपको नहीं मिलेगा। IP68 का प्रोटेक्शन मिल जाता है और 4 कलर में फ़ोन अवेलेबल है, तो आप कोई भी कलर यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। आप दोस्तों आता है फ़ोन का डिस्प्ले कैसा है। तो फ़ोन का जो डिस्प्ले एक हाईलाइट फीचर्स है, ठीक है। यहाँ पे आपको 6.4 इंच का एक पोएलेड डिस्प्ले आपको मिल जाता है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, 3000 नीट पीक ब्राइटनेस है, ब्राइटनेस बहुत ही ज़्यादा है। अगर आप धूप में भी जाते हो कोई परेशानी आपको नहीं होगा, ठीक है। डिस्प्ले यहाँ पे कार्व नहीं है, नॉर्मल डिस्प्ले है, और नॉर्मल डिस्प्ले दोस्तों गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। मल्टीमीडिया जो एक्सपीरियंस होने वाला है, गेम खेलो, मूवी वगैरह देखो, बहुत ही अच्छा होने वाला है, ठीक है। आप देख सकते हो कलरफुल है एकदम। यूट्यूब पे आप HDR देख सकते हो, नेटफ्लिक्स पे भी आप HDR support है, तो सब कुछ आप देख सकते हो। तो डिस्प्ले दोस्तों फ़ोन का बहुत ही अच्छा है। आप दोस्तों आता है फ़ोन का प्रोसेसर कैसा है। यहाँ पे आपको मीडियाटेक के तरफ से आने वाला 7300 एक 4 nm का प्रोसेसर मिल जाता है। फ़ोन एक ही वेरिएंट में अवेलेबल है, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ, ठीक है। AnTuTu score है 6.5 लाख आप मान सकते हो। कोई भी गेम आप मीडियम सेटिंग पे खेल सकते हो, 60 FPS पे आप गेमिंग कर सकते हो। PUBG बोलो, COD बोलो, फ्री फायर आप अल्ट्रा मैक्स पे खेल सकते हो। 3-4 घंटे आप लगातार गेमिंग कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप CPU throttling भी देख सकते हो, हमेशा यहाँ पे ग्रीन पे रहता है। तो भाई जो प्रोसेसर है बहुत ही टेस्टेड है, तो भाई आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है, ठीक है।
फ़ोन का OS system भी दोस्तों ठीक ठाक है, हेलो UI पे चलता है, एंड्रॉयड 14 है और मोटो ने प्रॉमिस किया है 5 साल तक security update and major update आपको मिल जाएगा। जो आजकल का जो फ़ोन आता है उसमें दोस्तों 2 या 3 साल की अपडेट मिलता है, लेकिन इस फ़ोन में आपको 5 साल तक अपडेट मिल जाएगा। मतलब ये फ़ोन आप आराम से 5 साल तक चला सकते हो, ठीक है। तो ये भी एक अच्छी बात है। जो नीट क्लीन एक्सपीरियंस है, फालतू की कोई ऐड नहीं, ठीक है, कोई प्री इंस्टॉल ऐप्स नहीं, कोई हॉट गेम्स नहीं, तो सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाता है, ठीक है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही सही है, क्योंकि मोटो का जो फ़ोन है हमेशा नीट एंड क्लीन होता है। इसके वजह से इसका जो बैटरी बैकअप है जो नेक्स्ट लेवल पे चला जाता है, ठीक है। रैम बूस्ट ऑप्शन अवेलेबल है। तो भाई OS के मामले में फ़ोन एकदम सही है, जो भी बोलो। आप दोस्तों आता है फ़ोन का कैमरा कैसा है, क्योंकि कैमरा फ़ोन का एक हाईलाइट फीचर्स है, ठीक है। पीछे आपको 50 MP का मेन कैमरा जिसमें सोनी का सेंसर यूज़ हुआ है, 10 MP का टेलीफोटो लेंस जो कि आप जूमिंग जब करोगे तो बहुत ही हेल्प करेगा, और 13 MP का एक अल्ट्रा वाइड, उसके साथ ही आपको मैक्रो मिल जाता है। तीनों कैमरा OIS support करता है। सामने आपको 32 MP का सेल्फी मिल जाता है, 4K 30 FPS पर आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, ठीक है। जो कैमरा फीचर्स है, पनोरमा है, डुअल कैप्चर, नाइट मोड, तो सब कुछ जो है मिल जाता है। तो कैमरा डिपार्टमेंट इस फ़ोन का बहुत ही अच्छा है, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ कैमरा सैंपल देख सकते हो। मोटो भाई पहले से बहुत इम्प्रूव हो चुका है कैमरा के मामले में, ठीक है। दोस्तों फ़ोन का जो कनेक्टिविटी है ये भी ठीक ठाक है, 16 5G band, ठीक है, आपको मिल जाता है। वाईफाई 6 है, ब्लूटूथ 5.4 है, NFC का सपोर्ट मिल जाता है। तो कनेक्टिविटी के मामले में फ़ोन एकदम ठीक ठाक है, यहाँ पे भी कोई इशू नहीं है। अब दोस्तों आता है फ़ोन का बैटरी बैकअप कैसा है। यहाँ पे आपको 4300 mAh का एक छोटा सा बैटरी देखने के लिए मिल जाता है। इसके वजह से फ़ोन थोड़ा लाइट वेट है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको एक फास्ट चार्जर दिया गया है 68 वाट का, और 15 वाट का वायरलेस चार्जर भी दिया गया है, जो कि इस प्राइस के अंदर और कोई फ़ोन आपको नहीं दे रहा है। तो ये भी एक अच्छी बात है। प्रोसेसर भी ठीक ठाक है, तो बैटरी बैकअप भी आपको अच्छा मिल जाएगा। फ़ोन का स्पीकर भी ठीक ठाक है, डुअल स्टेरियो स्पीकर आपको मिल जाता है, डॉल्बी का सपोर्ट है, तो भाई साउंड एकदम ज़बरदस्त है, ठीक है। बेस भी ठीक ठाक है, लाउड है, तो आप गाना वगैरह सुनो, गेम खेलो, अच्छे एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। आप दोस्तों आते हैं मेन मुद्दे पर, क्या ये फ़ोन को लेना सही होगा? क्योंकि इस फ़ोन का प्राइस है 24,000 रुपीज़। अगर आप ऑफ़र वगैरह लगा लेते हो तो 1-1.5 हज़ार का डिस्काउंट मिल सकता है, ठीक है। देखो भाई लोग, अगर आपका प्राइस ज़्यादा नहीं है मतलब 16 से 20 हज़ार के अंदर है, तो आप वीवो का T3, iQOO का Z9, Poco का X series आप देख सकते हो। अभी अमेज़ोन और फ्लिपकार्ट पे सेल आ रहा है, ठीक है, तो बहुत ही कम दामों में आप लूट सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको एक अच्छा बजट फ़ोन चाहिए जिसमें सब कुछ अच्छा है और आपका बजट आप थोड़ा इंक्रीज़ कर सकते हो, जिसमें अच्छा कैमरा है, अच्छा डिस्प्ले है, 5 साल तक आपका जो अपडेट वो मिलेगा, प्रोटेक्शन भी यहाँ पे अच्छा चाहिए, 15 वाट वायरलेस चार्जर भी चाहिए, ठीक है। तो ये वाला फ़ोन का आप एक बार देख सकते हो, इसका भी प्रोसेसर ख़राब नहीं है, आराम से कोई भी गेम आप मीडियम सेटिंग पे खेल सकते हो। ये फ़ोन आपको सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, जो भी एक मतलब गेमर को चाहिए, जो भी एक कैमरा को चाहिए, सब कुछ इसमें है। तो आप कैमरा भी अच्छा खासा यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है, वीडियो के लिए अगर आप ब्लॉगर हो तो भी यूज़ कर सकते हो, अगर आप गेमिंग भी करना चाहते हो तो भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन भाई 3-4 घंटे के ऊपर आप गेमिंग नहीं कर सकते, ठीक है। प्रोसेसर ज़्यादा हाई नहीं है, लेकिन भाई मीडियम सेटिंग पर आराम से 3-4 घंटे तक गेमिंग कर सकते हो। बाकी आपका मर्ज़ी, पैसा आपका है, सोच समझ के फ़ोन ख़रीदना, ठीक है। बाकी आप कमेंट में बताओ ये फ़ोन आपको कैसा लगा। तो चलो यार मिलते किसी और वीडियो पे, तब तक के लिए यार बाय बाय। प्लीज़ यार चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना।